हाय फ्रेंड, जमुना किचन में आज बन रही है आलू मटर की सब्ज़ी। तो ये मैंने आलू ले लिए, चार आलू। मीडियम साइज़ की कटिंग कर ली है और ये सौ ग्राम मटर ले लिया है। और ये पाँच सात लहसुन की कली को मैंने कटिंग करके रख ली है। और ये एक टमाटर जिसको मैं कद्दूकस करके रख लिया है कटोरी में। और प्याज को भी ऐसे ही कद्दूकस करके कटोरी में रख लिया है। और मैं मिर्च, दो तीन मिर्च और एक इंच अदरक का टुकड़ा उनको मैं शामिल में कस कर लिया हूँ। चलिए दोस्तों, तेल गरम करते हैं कढ़ाई में। चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। ये एक चम्मच तेल सरसों का ऐड कर देते हैं और तेल को अच्छी तरह गर्म होने दे इसको। तेल गर्म हो चुका है, धुआँ निकलने लग गया। अब इसमें जीरा ऐड कर देते हैं। तो ये जीरा ले लिया है। जीरे को अच्छी तरह चटकने दे इसको। ये जीरा चटक चुका है। ये मिर्ची ऐड कर देते हैं। और ये लहसुन की कली भी ऐड कर देते हैं। ये टमाटर, ये प्याज भी ऐड कर देते हैं। अब इनको अच्छी तरह पकना दे, जब तक ला गोल्ड ब्राउन ना हो, जब तक इसको अच्छी तरह भूने और कम आँच कर दे गैस के। एक गोल्ड ब्राउन हो चुका है, तेल भी अच्छी तरह छोड़ दिया है। अब इसमें आलू ऐड कर देते हैं ताकि आलू की फ्राई कर लेते तेल में। तो ये आलू ऐड कर दिया है। अब इनको अच्छी तरह मिला लेते हैं। और ये साथ ही साथ मटर की भी फ्राई हो जाएगी तो मटर भी ऐड कर देते हैं ये। दो पाँच मिनट इनकी फ्राई कर लेते हैं। और ये स्वाद के अनुसार नमक भी ऐड कर देते हैं। आलू जल्दी पक जाएगा। तो ये मैंने एक स्वाद के अनुसार नमक ऐड कर दिया ये। अब इनको अच्छी तरह मिला लेते हैं।
ये फ्राई हो चुका है अब अच्छी तरह। अब इसमें टमाटर ऐड कर देते हैं। तो ये टमाटर ऐड कर दिया है। ये अच्छी तरह मिला दिया इसको। अब मसाला ऐड कर देते हैं। ये आधी चम्मच ऐड कर दी हल्दी की। एक चम्मच मिर्ची डाल दी है ये। एक चम्मच धनिया डाल दिया है। अब इनको अच्छी तरह मिला लेते हैं और गैस को मीडियम साइज़ में रखें। दो मिनट के लिए मैं ढक्कन लगा देती हूँ, मसाला अच्छी तरह पक जाएगी। तो ये ढक्कन लगा दिया है दो मिनट के लिए। ये दो मिनट हो चुका है। अब इसको चेक कर लेते हैं सब्जी को, ताकि मैंने टमाटर पहले डाला, उसके बाद में मसाला ऐड किया तो जलने का खतरा नहीं रहता है। तो ये अच्छी तरह पक चुका है। अब इसमें पानी ऐड कर देते हैं एक गिलास, जितना ज़रूरत है उतना पानी ऐड कर देती हूँ। तो ये मैंने डेढ़ गिलास पानी ऐड कर दिया है। अब इसमें सब्जी पक कर तैयार हो जाएगी। दस पंद्रह मिनट लगेगा। अब मैं ढक्कन लगा देती हूँ। ये सब्जी को चेक कर लेते हैं। तो सब्जी बनकर तैयार हो गई है और ये आलू भी अच्छी तरह फूट चुके हैं। ये ये शानदार पक चुकी है ये। अब इसमें धनिया ऐड कर देते हैं। गैस को बंद कर देते हैं। धनिया ऐड कर दिया है। और ये मेरी रेसिपी कैसी लगी आपको कमेंट करें और लाइक करें और सब्सक्राइब करें और बेल बटन को दबाइए। और बहुत बहुत धन्यवाद आपको। अभी मैं सब्जी को टेस्ट करके बताऊंगी आपको। तो ये टेस्ट कर लेती हूँ। तो ये प्लेट में कटोरी में सर्वे कर रही हूँ सब्जी को। ये ले ली है और ये मेरी चपाती भी है साथ में ही। ये मैं टेस्ट करके बताती हूँ आपको कैसी लगी मेरी सब्जी। बहुत ही शानदार लगी और बहुत ही खुशबू आ रही है। और लाइक ज़रूर करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना और बेल बटन को दबाना। और बहुत बहुत आपको धन्यवाद।